हेलो गैज, वेलकम बैक माई यूटूब चानल, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में दोस्तों, आज मैं आपको एक बहुत ही जिमेल अकाउंट का बहुत ही खमाल का सैटिंग के बारे में बताने जा रहा हूँ अगर उस सैटिंग को आप आउन कर देते हो, तो कोई भी हैकर आपका जिमेल अकाउंट को कभी भी हैक नहीं कर सकता है जी हाँ दोस्तों बिल्कुल आप साइच सून रहें, अगर इस सैटिंग को आप अन कर देते हो, तो कोई भी बंदा आपका Gmail अकाउंट को hack नहीं कर पाएगा, बीना आपके permission के, जब तक उसे आप permission नहीं दोगे, तब तक वो hack नहीं कर पाएगा, तो चलिए आज मैं आपको मैं बताता हूं कि वो कौन सा सैटिंग या, वो कैसे on करना है, आप इसे कैसे कर सकते हैं, तो चलिए बढ़े को शुरू करते हैं, सबसे पहले दोस्तों, आपको अपना mobile पे आजाना है, mobile पे आने के बाद आपको यहाँ पे Gmail account को open कर लेने के बाद दोस्तों, आपके सामने कुछ ऐसा इंटर्फ्रीश आता है, यहाँ पे जो उपर में आपको लोगो देखने को मिलता है, तो इस लोगो के उपर आपको क्ल Google account इसके उपर आपको क्लिक करना है, इसके उपर आप जैसे क्लिक करते हैं दोस्तों, आपके सामने एक ऐसा page open होके आजाता है, तो आपको यहाँ पर देख रहो यह page open होके यहाँ पर आ चुका है, ठीक है, उसके बाद आप यहाँ कर देना है, आपको थोड़ा सा इधर आन है, इधर आने के बाद आपको यहाँ एक security का option मिलता है, तो इस security के उपर आपको क्लिक करना है दोस्तों, इसके उपर आप जैसे क्लिक करोगे फिर से एक page open होके आएगा, तो यहाँ पर थोड़ा सा आप नीचे की और आएंगे दोस्तों, यहाँ पर आपको एक option देखने को मिलेगा, two step verification, two step verification यहाँ पर off है, अगर इसे आप on कर देते हो, तो कोई भी hacker आपका Gmail account को hack नहीं कर पाएगा, बिना आपके permission के, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ इसे on कैसे करना है, इसको on करने के लिए इसके उपर click करना है, इसके उपर click करने के बाद आपको आपके सा है, get start के उपर click, get start के उपर जैसे click कर दोगे दोस्तों, फिर से एक page open होके आएगा, तो यहाँ पर आगया, देखरो यहाँ पर जो email ID है, इसका password यहाँ रहा है, enter your password, यानि कि यह जो email ID, Gmail account है, इसका password क्या है, आपको यहाँ पर डालना है, तो चलिए मैं password डाल लेता हूँ, तो दोस्तों मैंने यहाँ पर password डाल लिया है, password डालने के बाद आपको कर देना है next के उपर click, next के उपर click करने के बाद दोस्तों आपके सामने फिर से एक page open होके आएगा, तो चलिए देखों, यहाँ पर एक नया page open होके आचुका है, और यहाँ पर लिख रहा है, स्वामी पर मेरा email ID login है, जो कि मैं, यह जो मेरा mobile Redmi Note 5 Pro है, इसी पर मेरा email ID login है, यहाँ पर दीख भी रहा है, उसके बाद यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है continue, तो continue के उपर आपको क्लिक करना है, इसके उपर click करने के बाद दोस्तों आपके सामने फिर से एक ऐसा page open होके आ जाएगा, तो दोस्तों यहाँ पर देखे हो, यहाँ पर मेरा mobile number आ चुका है, तो यहाँ पर आपको अपना mobile number आ गया होगा, तो अब जो भी mobile number यहाँ पर डालना चाहते हैं, उस पर एक OTP जाएगा, वो OTP आपको यहाँ पर डाल देना है, OTP डाल दोगे तो क्या कोई भी अगर आपक email account को hack करना चाहेगा, तो उस number पर आपका एक OTP जाएगा, जब तक वो OTP वहाँ पर नहीं डालेगा, तब तक वो email account को recover नहीं कर पाएगा, Gmail account को, तो चलिए मैं इसी mobile number को यहाँ पर रहने देता हूँ, उसके बाद यहाँ text message लिखा हुआ, इसी के पर टिक है, उसके बाद म wait कर लेते हैं, देखो OTP भी आ गया, तो चलिए OTP मैं डाल लेता हूँ, यहाँ पर, यहाँ पर OTP डालने के बाद दोस्तों कर देना है, आपको next के उपर click, next के उपर click जैसे कर दोगे दोस्तों, तो यहाँ से आपका यह complete हो चुका है, यह देखो मेरा email ID, यहाँ पर सिर्फ आपको एक सेटिंग और on करना है, true on जो लिखा है, इसको आपको on कर देना है, यह जैसे on कर दोगे, two step verification complete हो गया, अब थोड़ा साम आते हैं, back सीधा, back आने के बाद आपको दिखाते हैं, back आते हैं, back आने के बाद दिखाऊंगा, जो वहाँ पर off लिखा था, यहाँ पर on ह हो गया होगा, जो रिलोड मैंने पेज कर लिया, अब देखो यहाँ पर लिखा हुआ है, two step verification on, अब कोई भी परसन आपका Gmail account को कभी भी hack नहीं कर सकता, जब तक उसे आप OTP नहीं दोगे, तब तक वो आपका Gmail account को hack नहीं कर पाएगा, तो उमीद करता हूं दोस्तों, यह व वाचिं दोस्तों, यह वाचिं दोस्तों